जै मैसी की दोस्तों येशु के गीत के इस एपिसोड में एक बार फिर से आपका स्वागत है येशु के गीत के इस एपिसोड में हम आपको से खाएंगे कि कॉंगो के उपर रब की होवे सना हमेशा गीत को कैसे बजाना है वो भी आसान तरीके से तो आईए सीखते हैं रब की होवे सना हमेशा on Congo तो आईए सीखते हैं रब की होवे सना हमेशा इस गीत को कई बादे अंतरों पर बजाए जाता है यानि कि धोलक की उपर, तबले की उपर, आप इसको ड्रम साट में ब्या सकते हैं, लेकिन बहुत से हमारे जो देखने वाले शोता हैं, वो ही पूछ रहेते हैं, कि इसको कॉंगो पे कैसे बजाया जाए, तो कॉंगो के उपर बजाने के लिए सबसे असान तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ आज, यह जो है, हाथ 2 बार और ये 1 बार, ज्यादा बड़ी बात नहीं करते, एक, डो और फिर ये 1, तो अगर मैं फिंगर से आपको दिखाँ तो भग, भग, दो बार बेस बजाया, और एक भग जो टक से करना है जब खाली जगाती थे यानि कि जो मैं base बजा रहा हूँ है ऐसे नहीं बजा रहा है ऐसे नहीं बजा रहा है जिसे दिल धलकता न आपका वार रिदम बन गई ये दिखी कितना असान तरिका आपको ज़रूर ही नहीं है कि अपना सारा दिमाग लडाने कि यह भी पड़ा हुआ है, वो भी है, इस पर भजाने है, वाँ भी भजाने नहीं नहीं देगे असान है, और आप अगर फिंगर आपके तो यह अगर आपने करा, तो बज जाएगा, एक बार देखिए, गीत के साथ, बजा के देखते हैं, उसको कहते हैं, शैनन एक बार हमारे साथ गाएंगी गीत को, वान, टू, ट्री, फोर अब यह शू कर दिया नहीं एक, दो, टीन, चार, पाच, पाच यह रोल कहता है, बस हलका से आपने लगा है करना क्या आता है इसके अंदर, शुरुवात एक से करनी है, और फिर वो अपने आप डबल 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 आता चलेगा एक, एक, दो, दो, एक, दो, एक, दो, अब वो एक नहीं आ रहा, पाच शुरुवात एक से करनी है वान, टू, त्री, फोर तो दोस्तों, कैसा लगा यह अपिसोड? उमीद है आपको यह पसंद रहा होगा, और पसंद रहा तो इसे लाइक जरू कीजिए, कॉमेंट जरू कीजिए, और शेर जरू कीजिए और अभी तक, अगर आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया, तो सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन दबाना मत भूलिए, जिससे आपको हमारी लेटस अपडेट्स और सारी नोटिफिकेशन्स मिलती रहेंगी दोस्तों, हमारी वेबसाइट है www.yesukakegit.com वेबसाइट पर विजिट कीजिए, वहां मिलेंगे आपको गिटार की कॉर्ट्स, प्यानों के चार्ट्स और गीतों के लिरिक्स इसके साथ साथ आप हमें फॉलो कर सकते हैं इस्टाग्राम पर येशु के गीत पर तो दोस्तों, देखते रहे हैं हमारे एपिसोड जै मसे की और God bless you